नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Gurija study dot nine पे। आज हम दोस्तों भारत के नामकरण संबंधी जानकारी को देखते हैं, यानी भारत का नामकरण किस प्रकार हुआ और आज भारत को किन किन नामों से जाना जाता है और ये नाम भारत को किन देशवासियों से या किसी क्षेत्र विशेष को किसी विशेष समय में किस नाम से पुकारा जाता था या किसी क्षेत्र में रहने वाले लोगों को किन नामों से पुकारा जाता था जो बाद में उनके स्पेशल रूप में नाम बन गए, यही आज हम समझेंगे। स्टार्ट करते हैं। देखिए, भारतीय उपमहाद्वीप में पाँच देश माने जाते हैं, यानी भारतीय उपमहाद्वीप में पाँच देश हैं। कौन-कौन से? भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान। ठीक है, अब देखिए, पुराणों में भारत को जम्बू द्वीप कहा गया है। भारत का नामकरण राजा दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र भरत मुनि के नाम पर हुआ था। एक अन्य अवधारणा यह भी मानी जाती है कि राजा ऋषभ देव के जो पुत्र थे उनका नाम भी भरत था और दोनों ही भरत यानी जो दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र भरत मुनि थे और जो राजा ऋषभ देव यानी जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभ देव, उनके पुत्र भी जो भरत थे, यानी दोनों राजा बड़े पराक्रमी थे, जिसके कारण दोनों अवधारणाएँ अलग-अलग रूप में मानी जाती हैं। अब आगे देखिए, आर्य जिन्होंने भारत को वैदिक संस्कृति प्रदान की थी, ये मध्य एशिया से भारत आए थे और इन्होंने अपने आप को आर्य यानी श्रेष्ठ कहा था। ठीक है, इन्होंने अपने आप को श्रेष्ठ कहा था और इन्होंने भारत को आर्यवर्त नाम दिया। ठीक है, जो आर्य थे ये मध्य एशिया के निवासी थे, ऐसा माना था मैक्स मुलर ने। ठीक है, मैक्स मुलर के अनुसार जो आर्य थे ये मध्य एशिया से चरागाह की तलाश में भारत आए थे। उस समय हड़प्पा सभ्यता का पतन हो चुका था। आर्य शुरुआत में सप्त सैंधव प्रदेश में रहने लगे थे, यानी उन्होंने अपने आप को श्रेष्ठ माना, यानी वो अपने आप में जो हड़प्पावासी लोग थे या जो अन्य लोग उस संस्कृति में रहते थे जो आर्यों से भिन्न थे, उनसे वो अपने आप को क्या मानते थे, श्रेष्ठ मानते थे और अपने क्षेत्र को आर्यवर्त नाम दिया, जिस कारण भारत का एक नामकरण यानी भारत को एक पहला नाम कौन सा मिला, आर्यवर्त। इसके बाद कुछ समय बाद जब ईरानी भारत आए, यानी भारत पर बार-बार आक्रमण होते रहे थे और कभी ईरानियों ने, कभी यूनानियों ने, तो कभी फारसियों ने भारत पर लगातार आक्रमण किया था। ठीक है, ईरानियों ने जब भारत को, भारत पर आक्रमण किया या भारत में आए वो, तो ईरानियों ने भारत को सिंधु नदी के कारण हिंदू कहा, क्योंकि ये जो ईरानी लोग थे ये स का उच्चारण है से करते थे। ठीक है, स का उच्चारण है से करते थे, इसी कारण इन्होंने सिंधु नदी की घाटी में रहने वाले लोगों को यानी सिंधु नदी के जो घाटी में रहते थे, जो लोग भारतीय जो सिंधु नदी के घाटी में रहते थे, उनको स का उच्चारण है से किया तो उनको हिंदुस्तानी नाम मिला। यानी जो हिंदुस्तान नाम है वो किसने दिया? ईरानियों ने भारत को दिया। और किस कारण दिया? क्योंकि ये स का उच्चारण है से करते थे और सिंधु को इन्होंने हिंदू कहा और सिंधु नदी की घाटी में रहने वाले लोगों को हिंदुस्तानी कहा। अब देखिए यूनानियों के संबंध में, यूनान, ठीक है, यूनानियों ने सिंधु नदी को इंडस रिवर कहा, ठीक है, यूनानियों ने सिंधु नदी को इंडस रिवर कहा और इसके पास-पास रहने वाले लोगों को इंडियन कहा। यहीं से नाम निकल कर आया इंडिया। यानी आज जो फिलहाल वर्तमान में नाम चलता है भारत का वो क्या है? इंडिया। और कुछ समय पहले हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका लगाई गई थी कि भारत का जो नाम है, ठीक है, जो मूल भारत का नाम मिला है ये या जो हम ही लोगों ने या हमारे ही देशवासियों के नाम पर पड़ा वो है भारत। क्योंकि भरत जो ऋषि थे वो भारत की पैदाइश थे, यानी भरत अगर ऋषभ देव के पुत्र थे तो भी, अगर शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र थे तो भी, है तो अपने मूल भारत के। इसीलिए हमारा जो देश का नाम है वो इंडिया की जगह भारत रखना चाहिए, ठीक है। अगर कंटेंट आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हमने समझा कि भारत का नामकरण किस प्रकार हुआ था।